स्टूडेंट, आज हम क्लास पेफ्त समाजिक अधियान पुबोल में पार्ट टू सौर मंडल एवं प्रत्वी के विशे में पढ़ेंगे पर्स टॉपिक इस सौर मंडल किसी अंधेरी रात में जब हम आस्मान की और मूँ करके लेटते हैं तो कितना अच्छा द्रश्य होता है आस्मान में छोटे बड़े अंगने चमकते वे जिल मिलाते हुई हमें तारे दिखाई देते हैं ऐसा रगता है जैसे नीली सी चादर पर किसी ने बहुत सारे तारे जड़ दियों सितारे जड़ियों, सूर्य निकलता है तो सारे तारे छिप जाते हैं आकाश में दिखने वाले तारों के इस सम्मू को ही तारा मंडल कहते हैं इन में से कुछ बड़े तारे होते हैं उनको हम दुर्बिन से देख सकते हैं तो वो हमें इस पश्ट यानि की सही डंग से दिखाई देते हैं इनको उपग्रह या ग्रह भी कहते हैं आकाश में मोजूद ग्रह, उपग्रह, तारा मंडल, आदी को ही सौर मंडल कहते हैं ऐसे सौर मंडल भी असंख्य हैं जिने हमें गिनना मुश्किन है इन सब को मिलाकर एक ब्रह्मान की रचना होती है जिसे ब्रह्मान कहते हैं तारों, ग्रहों, पिंडों के बीज जो खाली स्थान, खाली स्पेस रह जाता है वह अंत्रिक्ष कहलाता है उपर दिखाई देने वाला नीडे रंग का आकाश वास्तव में बिलकुल खाली है नेक्स टॉपिक इस सूर्य सूर्य हमें दिखाई देने वाला सूर्य एक खगोलिय पिंड है इसका व्यास व्यास मतलब पता है ना आपको व्यास लगभग 14 लाग किलो मिटर है हमारी प्रत्री से इसकी दूरी लगभग 15 करोड किलो मिटर है यह अंत्रिक्ष में स्थित है परन्तु अपनी दूरी पर घुंता रहता है यह एक आग का गोला है गोले के समान दिखाई देता है इसका प्रकाश हमारी प्रत्री तक लगभग 8 मिनट और 5 सेकिंड एप्रॉक्स इसमें पहुँच जाती है इसकी किरने इसका प्रकाश बहुत सी जरने वाली गैसों के कारण ही इसमें उर्जा है और प्रकाश निकलता है इसी से प्रत्वी पर शक्ती उर्जा प्रकाश और जीवन विद्यमान है सभी ग्रह सूर्य से ही अपना प्रकाश प्राप्त करते हैं ग्रहों का कोई स्वेम का अपना प्रकाश नहीं है नेक्स्ट टॉपिक इस ग्रह जैसा कि आप सभी जानते हैं मैंने पिछले चेप्टरों में भी पढ़ाया हुआ है कि आज से लगभग 24 अगस्त 2006 में IAU के द्वारा ये प्रमानित क्या गया था उससे पहले 9 ग्रहों की शेणिया थी लेकिन उसके बाद 24 अगस्त 2006 के बाद अप ग्रहों की जो संक्या है वो 8 है जैसा कि इस आप चित्र में भी देख रहे हैं यह चित्र पूरा सौर मंडल का चित्र है इसमें सूर्य और सूर्य से जिनकी दूरी अन्य ग्रह भी दिखाए गए हैं जैसा सूर्य के सबसे नजदी बुद्ध ग्रह है और इसके सूर्य की दूरी 6 करोड किलो मिटर है और यह 88 बेज में अपना एक पूरी परिक्रमा सूर्य की लगाता है इसके पश्चात शुक्र ग्रह है शुक्र ग्रह की दूरी सूर्य से 11 करोड किलो मिटर है और यह 225 दिनों में एक पूरा चक्का सूर्य का लगाते हैं इसके पश्चात प्रत्वी है प्रत्वी सूर्य से लगभग 15 करोड किलोमीटर की दूरी पर है और यह 365 दिन वह 366 दिन में एक पूरा चक्कर लगाती है अगला ग्रह मंगल है मंगल 23 करोड किलोमीटर सूर्य से दूर है और यह 687 देज में अपनी एक पूरी परिक्रमा सूर्य की करता है अगला ग्रह ब्रस्पती है जो सबसे बड़ा ग्रह है और यह 77 करोड किलोमीटर की दूरी पर है सूर्य से और यह 12 वर्ष में एक पूरा चक्कर सूर्य का लगाता है इसके पश्चात शनीग रहे है जो 142 किलोमीटर सूर्य से दूरी परिस्तित है और 29.5 यह में अपना एक रेवलुशन कम्प्लीट करता है नेक्स्ट इस अरुन यह 287 करोड किलोमीटर की दूरी पर है और 85 इस में वन रेवलुशन कम्प्लीट करता है यह 450 करोड किलोमीटर सूर्य से दूरी पर है और 165 इस में वन रेवलुशन कम्प्लीट करता है सूर्य के साथ इस प्रकार यह सब मिलकर सौर मंडल का निर्मान करते हैं और इन सभी ग्रहों से सूर्य से उर्जा और प्रकाश क्राप्त करते हैं इन सभी ग्रहों का कोई भी प्रकाश अपना स्वेम का नहीं है सूर्य के चारो और घूबने वाले गोलकार जो पिंड होते हैं वे रह किलाते हैं सौर्य मंडल के आठ ग्रह हैं जिसका मैंने अभी वर्णन दूरी के हिसाब से किया है बुद्ध सबसे चोटा और ब्रस्पती सबसे बड़ा ग्रह है नवीन अब धाटाओं के अनुसार प्लूटो को जैसा कि मैंने पहले ही बता चुकी हूँ कि 24 अपरल 2006 आई एक यू कि अनुसार अब आट ही ग्रह मौजूद हैं प्रत्वी पर अब नेक्स आपक इस उपग्रह उपग्रह क्या होते हैं सबी ग्रह सूर्य के चारो और गूमते हैं इसी प्रकार इन ग्रहों के अलग-अलग उपग्रह भी होते हैं जो अपने अपने ग्रहों के चारो चकर लगाते हैं हमारी प्रत्वी का एक ही उपग्रह है चंद्रमा वे हमारी प्रत्वी की परिख्रमा 29, one and a half days में एक पूरा चकर लगाता है यही एक मास होता है चंद्रमा भी सूर्य से ही प्रकाश प्राग करता है वही प्रकाश पारावर्दित होकर आपने देखा होगा कि रात में चांदनी होती है चांदनी की तहरे प्रत्वी पर आता है प्रत्वी वे चद्रमा की परिक्रमा के कारण ही दिन और रात होते हैं रित्वे एवं चंद्र ग्रेंड और सूर्य ग्रेंड भी होते हैं नेक्स आता है प्रत्वी, हमारी प्रत्वी सूरे के चारो और घुमने वाले ग्रहों में से एक प्रमुक ग्रह है, इसका परिब्रमन लगभग 365 दिन या 306 दिन में पूरा होता है सूरे के चारो और घुमने के साथ साथ प्रत्वी लट्टू के समान अपनी दूरी पर ही घुमती है, इसमें उसे 24 घंटे लगते हैं यहां के परवत, सागर, नधिया, जलवायू, जेवजन्तू, आधी अत्यन, आकर्शित हैं सूरी से कम दूरी होने पर प्रत्वी के कुछ भागों में बहुत अधिक गर्मी होती है और अधिक दूरी होने पर कुछ भागों में बहुत अधिक सर्दी होती है हमारी प्रत्वी पर थल वे जल दो भाब होते हैं उचे नीचे मैदानी रेतीली धर्ती उचे नीचे हिम से ढखे हुए परवत हरे भरे मैदान वे खेत पवित्र जल से भरी नदियां विवित्र प्रकार की बनस्कतियां हमारी प्रत्वी को सुन्दर और आकर्शक बनाए हुए हैं इस प्रत्वी से हमें फल, फुल, खादेपरदार्थ, खरिश्परदार्थ और शदियां मानव उपयोगी अने प्रकार की वस्वेवं सामगरी प्रात होती है